खुद को अट्रेक्टिव कैसे बनाएं, खुद को परभाव साली कैसे बनाएं, खुद को ऐसा कैसे बनाएं कि लोग आप के परती आकरसित हो, अट्रेक्टिव होना आप क्या समझते हैं, उसकी परिभासा आप क्या समझते हैं, ब्रांडेड कपड़े पेरना, अच्छा चेह न तो लोग आपसे अटक्ट्टि होंगे लोग आपके प्रती अकरसित होंगे लोग आपका सममान तभी करींगे जब आपके अंदर ये अच्छी आद्त होंगे नमबर वन जब भी मिले तो लोगों से हस्ते हुए चेरे से मिले कभी भी किसी से मिलोना तो उदास चेरे से नहीं मिलना ध्यान रखना उदास चेरे वाले गत्ती के कोई भी मित्र नहीं होता है अगर आप हर वक्त उदास रहोगे ना तो लोग यह कि अरे यार कुछ नहीं है हर वक्त वो रोना रोता रहता है उसके चेरे पर हमेसा उदासी रहती है और हर वक्त वो तो उदासी रहता है इसलिए ध्यान रखना कि उदास रहती का कोई भी मित्र नहीं होता है इसलिए जब भी आप लोगों से मुस्क्रा के मिलोगे ना तो लोगों के उपर एक अलगी ब्रभाव पुरेंगे, लोग आपके प्रती अकर्सित हो '' शर्माना छोड़े आप अगर बात बात पर शर्माते होंचो लोग आकर्सित नहीं हो होगे जद भी मिले तो लोगों से गर्म जोसिस है मिले और सर्माना चोड़े अगर आप बात पर सर्माओगे ना तो लोग कुछ कहिए कुछ नहीं आरो तो हर बात बात पर सर्माते रहता है आपकी हमेशा हशी उडाएंगे अगर आप चाहते हो नोग आपसे प्रती अकर्शित हो त अगर आप अच्छा बोलोगे ना, आप उसको जी करके, उसके नाम के आगे, जी करके संबंदन दोगे, आप उसको आप करके बोलोगे, तो अगर आप अपनी मोली अगर सही बोलोगे ना, और बात बात में तू तड़ा की बसा यूज नहीं करोगे, और अपने सब्दों में गाली का प्रियोग नहीं करोगे न तो लोग आपके परती अकर्शित होंगे आपका परवाव स्वाली रख्तित्प्वे लोगों पर पड़ेगा लोग कहेंगे अरे नहीं या वो क्या अच्छा बोलता है मीटा बोलता है सुन्दर बोलता है आपकी तारीफ करते हुए नहीं दूसरों के कम्या नहीं निकाले और पीट पीछे बुरहीं करें अगर आप बात पर दूसरों के कम्या निकालोगे और बात बात पर पीट पीछे बुरहीं करोगे लोग आप से दूर होना सुरू करते हैं आपके पास आना तो तूर आप से दूर भंगे अर यार कुछ नही किसी की अगर आपको कमी निकलती है ना तो उसके सामने उसको खुद को बोले तो अकेले में बोले आप उसकी कमी किसी दूसरे को बोलो के तो वो खुद थोड़ी सुधार करेंगे ना सुधार तो उस व्यक्ति को करनी है जिसको आप कहो और अकेले में कहो किसी की कमी कहनी है न अगर किसी ने कुछ गलत किया है ना तो उसे अकले में को वो सब के सामने किसी का अपमान मत करो खुद को फिट रखे अगर आप चाहते होना है कि लोग आपके प्रति आकरसित हो अटक्टिव हो तो आथ के जम्म में खुद को फिट रखना भी बहुत जरूरी है अगर आप हर वक्त बीमार रहोगे आलसी रहोगे दो कि अरे यार कुछ नहीं वो तो बीमारी वाला परसान है हर वक्त बीमार है कभी सिर दुखता है कभी कभी मुकार आता है कभी पेर दुखते है इसलिए ध्यान रखना कि अगर आप फिट रहोगे एनरजेटिक रहोगे और अचिसे प्रश्नल्टी से रहेंगे मेरह दो, कि बीद्रफण करोणची, यह उत्यूब करता धर और यह उत्युल्ट कुछ वो व्यक्ति जो भी बोलता है फैक्ट बोलता है और हमेसा कभी जूटे वादे नहीं कहता है जो कह दिया वो करके लिखाता है ऐसे लोगों भी दूसरे लोगों के परती सम्मान करते हैं और उनसे आकरशित होते हैं और उनके व्यक्तित्व की ये सराना करते हैं को नहीं यार वे वक्ति तो जो भी बोलता है फैक्ट बोलता है और कभी भी वो दूसरों के सामने यह जरूर किते हैं नहीं है और वो वादा करता तो वादा जरूर नहीं बाता है लोगों का सम्मान करें जब भी कोई लोग मिनने उनको सम्मान से उनका वहवार करें अगर आप किसी व्यक्ति को सम्मान नहीं दोगे ना उसको तू तड़ा करके बोलोगे और उसको मतलब एक आप हिन बावना की तरह से दर्साओगे ना तो इसे व्यक्ति भी आप की तारीफ नहीं करेंगे आप से दूर भागेंगे इसलिए अगर अपना व्यक्ति तो प्रभावस वाली बनाना है अगर आप चाते हो कि लोग मेरे प्रती अटेक्टिव हो तो सबसे पहले लोगों को सम्मान देजिए जो व्यक्ति लोगों को सम्मान देता है ना सामने वाले उसको भी वही और उत्पही सम्मान देते हैं अच्छा वेवार लोगों से हमेसा अच्छा वेवार करना आप चाते हैं कि लोग मेरे प्रती अच्छा वेवार करते हैं लोग आपके प्रती अकरसित होंगे, लोग आपके प्रती आकरसित होंगे, लोग आपके व्यक्तितु का परभावसानी व्यक्तितु को मानेंगे नहीं यार, वे व्यक्ति यार, बहुत अच्छा व्यक्ति है, लोग आपके आकरसित होंगे, लोग आपके आकरसित होंगे, लो